आज nagpur शहर का एक ऐसे जाने माने शख्सियत इस समय में मौजूद है, प्रवीण जी राउत। प्रवीण जी राउत, इस लाइव सीधा प्रसारण में आपका स्वागत करते हैं हम। दर्शकों, आज के हमारे जो मेहमान हैं प्रवीण जी राउत, इनके बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि प्रवीण जी, आप केंद्रीय अध्यक्ष केंद्रीय ग्राम सभा के हो, साथ ही साथ किसान बचाओ आंदोलन के लिए आपने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है। सबसे पहले मेरा सवाल यह है कि वर्तमान में जिस प्रकार से भारत के किसानों की जो लचर हालत और बदहाली जो हुई है, इसके लिए जिम्मेदार कौन, खुद किसान या फिर सरकार?
भारत यह हमारा कृषि प्रधान देश है। भारत की शुरुआत के काल में अबव सेवेंटी परसेंट ये जो मेजोरिटी थी वो किसानी से रिलेटेड थी, काश्तकारी से रिलेटेड थी। अभी उसमें तफावत आ गई है, अभी वो जो प्रमाण है वो कम हो गया है, तो अभी किसानों की मात्रा भी, परसेंटेज भी कम हो गया है। तो भारत अभी कृषि प्रधान देश की ओर से नॉर्मल भौतिक जनरल देश की ओर ये बढ़ता जा रहा है, तो वो देश के लिए भी यानी खतरे की घंटी है। अभी रहा सवाल कि किसान की ऐसी अवस्था के लिए कौन जवाबदेही है, कौन जवाबदार है, तो देखिए संजय जी, ये देश का आधार जो है वो किसान है। लाल बहादुर शास्त्री जी ने किसान को जय जवान जय किसान बोला है, यानी राष्ट्र के अगर दो पहलू है, दो चक्के है, उसके ऊपर ये देश चलता है, तो एक जवान जो बाहरी सुरक्षा करता है और दूसरा किसान। तो मैं तो अभी ये बोलना चाहूंगा, समय के अनुसार आज कम से कम जवानों के लिए कुछ स्कीम्स है, जवानों के लिए पगार है, जवानों के लिए अलग अलग प्रकार के प्रोत्साहित करने के लिए, सुरक्षा करने के लिए माध्यम है, किसानों के लिए क्या है साहब? और आपने जो सवाल किया संजय जी कि ये सिचुएशन के लिए, ये खस्ता हालत के लिए who is responsible, तो राजनीतिक पार्टियां, राजनीतिक नेता, पक्ष, पार्टी, जाति, धर्म, तो ये तो सेकेंडरी हिस्सा है, लेकिन इसके लिए अगर सबसे ज्यादा सबसे कोई जवाबदार है, मैं भी एक किसान हूं, मैं भी एक किसान का बेटा हूं, उसके बावजूद भी मैं ये बोलूंगा और जवाब दे जवाबदारी के साथ बोलूंगा कि इसके लिए अगर कोई जवाबदार है सर्वप्रथम तो वो खुद किसान ही है।
बिल्कुल, तो प्रवीण जी, जिस प्रकार से आपने बताया कि जैसे देश के बॉर्डर की यदि बात की जाए तो जवान जो सुरक्षा करता है उनको तो काफ़ी फैसिलिटीज मिलती है, ऐसा आपका कहना है। मगर देश के अंदर का जो सही जवान है, जो फसल की उगाई करता है और हम सबके पेट भरता है और बड़े बड़े जो गोदाम है आज वो किसानों के बदौलत है, मगर जिस प्रकार से जो हालत हुई है वो काफ़ी लचर है। इससे जुड़ा मेरा एक सवाल ये था, जहां विधेयक की बात निकलती है, विधेयक जो होता है तो किसान विधेयक का आखिरकार महत्व कितना होता है और इसका स्वरूप क्या है? प्रवीण जी।
देखिए, विधायक अभी नियम कायदे कानून तो बहुत सारे हैं। आप अगर संविधान की ओर देखेंगे तो संविधान में दो प्रकार लोकतंत्र के बताए हैं, दो हाथ है लोकतंत्र की, दो बाजुएं हैं, दो भुजाएं हैं। एक है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी और एक है डायरेक्ट डेमोक्रेसी। रिप्रेजेंट डेमोक्रेसी में हम अपना यानी वार्ड लेवल से लेके तो दिल्ली तक यानी केंद्र सरकार तक, वार्ड लेवल से हम नगर सेवक चुनते हैं, स्टेट लेवल पे आमदार यानी एम एल ए चुनते हैं और केंद्र लेवल पे भारत सरकार लेवल पे हम हमारा लोक प्रतिनिधि करके खासदार चुनते हैं, जिसमें से पंत प्रधान चुने जाते हैं। आमदारों में से, एम एल ए में से, राज्य प्रतिनिधियों से मुख्यमंत्री चुने जाते हैं। और निचले लेवल पे ग्राम पंचायत से लेके ग्राम पंचायत सरपंच से लेके तो मेट्रोपॉलिटन शहर में महापौर मेयर चुने जाते हैं। तो ये हो गई रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी। लेकिन उसके उपरांत एक बहुत बड़ा लोकतंत्र का एक हिस्सा है, that is called as direct democracy. लेकिन अभी देखिए, राजीव गांधी जी ने वो कानून पारित किया, पंचायत राज कायदा, that is power to people. Power to people means what? What does it mean? Power to people mean ये जो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है ये आधा लोकतंत्र है और डायरेक्ट डेमोक्रेसी जो है वो आधा लोकतंत्र, ऐसा दोनों चीजें मिलके पूर्ण लोकतंत्र हम बोल सकते हैं। तो आधा जो लोकतंत्र है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, उसके तरफ सारे देश का, सारे जहां का, खेड़े में से दिल्ली तक, गली में से दिल्ली तक सबका ध्यान है। लेकिन दूसरी जो डेमोक्रेसी है, that is the very important part of the democracy, that is direct democracy. वो डायरेक्ट डेमोक्रेसी जिसको हम थेट लोकशाही बोलते हैं, that is panchayat राज कायदा, पावर टू पीपल, जिसको नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने पीपल्स पावर बोला था, जिसको महात्मा गांधी ने राम राज्य बोला था।
जी।
राम राज्य की संकल्पना यानी आखिरी जो हिस्सा है ये देश का वो ग्राम में यानी गांव में रहता है। आखिरी जो घटक है इस देश का जिसको हम नागरिक बोलते हैं, जिसको हम संवैधानिक प्राप्त अधिकार प्राप्त देश का मालिक बोलते हैं, तो वो वार्ड में रहता है। तो वार्ड में क्या करना चाहिए, गांव में क्या करना चाहिए, Delhi and Mumbai will not decide, central and state assembly will not decide.
Then who will be decide?
तो that power has been given to gram, that power has been given to ward by direct democracy.
या
तो ग्राम सभा और वार्ड सभा यानी गांव की संसद और वार्ड की संसद को संपूर्ण बहुमत, संपूर्ण शक्ति लोकतंत्र की दी गई है, that is by Panchayat Raj कायदा। लेकिन उसके तरफ संपूर्ण दुर्लक्ष्य किया गया है, वो भेदपूर्ण दुर्लक्ष्य हो सकता है या राजनीतिक आकाओं को ये लगता है, ये महसूस होता है कि सब कुछ लोकतंत्र अगर लोगों के हाथ में चला गया तो फिर उनके हाथ में क्या रहेगा। तो आ, आम आदमी को, सर्वसामान्य नागरिक को, फिर वो गांव का रहे या वार्ड का रहे, शहर का, रूरल अर्बन का, उसको सक्षम करने के लिए that is direct democracy, लेकिन उसके तरफ संपूर्ण दुर्लक्ष्य किया गया है। तो लोकतंत्र इसलिए हमारा आधा है। इसलिए संजय जी, आपका जो प्रश्न था कि विधायक पारित होता है तो विधायक का क्या महत्व है, तो विधायक का पचास परसेंट महत्व है। लेकिन ये देश का देखिए, ये देश का नसीब या कुदरत का असर या कुदरत का अच्छा प्रभाव हम बोल सकते हैं, या फिर यहाँ के संस्कृति का अच्छा प्रभाव बोल सकते हैं कि आधे लोकतंत्र के ऊपर, सिर्फ रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी के ऊपर भी इसके पूर्वांचल के जो सरकार वगैरह थे उन्होंने देश को आठ परसेंट जी डी पी तक बढ़ाया है। काफी मात्रा में, काफी हद तक लोगों का लोकतंत्र, राजनीतिक बैलेंसिंग वो अच्छा किया है। लोगों का नेशनल इंटीग्रेशन एक में से अच्छा मिलन जुलन भरी व्यवस्था थी। आज के तारीख में वो चित्र बदल गया है। तो ये देश का भाग्य था कि आधे लोकतंत्र के ऊपर, आधे लोकतंत्र के ऊपर that is on depending on the representative democracy, ये ठीक चलता रहा, अच्छा भी चलता रहा कुछ हद तक। अभी लेकिन अवस्था बहुत दयनीय अवस्था हो गई है। अभी काश्तकार बोला जाता है कि काश्तकार आत्महत्या क्यों करता है, तो काश्तकार आत्महत्या क्यों करता है, तो देखिए उसको सबसे ज्यादा this is power to people, Mahatma Gandhi ji ने जिसको राम राज्य बोला, राष्ट्र संत ने हमारी पूरी ग्राम गीता जिस काश्तकार को, किसान को अर्पण की, वो राष्ट्र संत ने ये राम राज्य को ग्राम राज्य बोला। यानी ये देश में देखिए सबसे अगर संसाधन, सबसे ज्यादा शक्तिशाली संसाधन अगर कहीं है तो वो कहाँ है? वो खेत में है, गांव में है, खलियानों में है। कुदरत, निसर्ग, शिव तत्व जिसको हम बोलते हैं, महात्मा फुले जी ने जिसको निसर्ग निर्मित कहा है, वो तत्व अगर कहीं उपलब्ध है प्रचुर मात्रा में तो वो गांव में है। सच्ची अगर संस्कृति देखते हैं, आज देखिए शहर में कौन से भी आप मेट्रो सिटी में जाइए तो मेट्रो सिटी में जाने के बाद आपका मान सम्मान बहुत दूर रहा।
जी,
जल्दी ही वो सोचते हैं कि ये मेहमान कब निकलेंगे, कब जाएंगे। ग्रामीण में आप आज भी पहुंचो, ग्रामीण में पहुंचते बराबर पहले आपको हाथ पैर धोने के लिए पानी दिया जाता था, आपको तौलिया दिया जाता था। तौलिया अगर उस घर में नहीं है, उस घर की कंडीशन खराब है, तो वो घर के किसान की धोती, साफ सुथरी स्वच्छ धोती, भलाई वो फटी क्यों ना हो, लेकिन आने वाले के मान सम्मान के लिए, हाथ पैर धोने के लिए। ये अभी corona का नाटक आया, बहुत बड़ा षड्यंत्र, ये अभी धीरे धीरे साबित हो रहा है। तो ऐसे भी पीरियड में मीन्स गांव जो हमारा था वो सक्षम था, नैसर्गिक रूप से, आत्मिक रूप से और सामाजिक रूप से, भावनात्मक रूप से गांव जिंदा था।
जी,
तो ऐसे परिस्थिति में सबसे सक्षम अगर कोई चीज थी तो वो गांव थी, खेती थी, देश को अगर समझो शक्ति देने वाली चीज थी। देखिए संजय जी, एक दाने का एक दाना बोता है किसान तो उसके हजार दानों दाने होते हैं।
बराबर।
दूसरी बात, किसान अपना प्रोडक्शन करता है, उसको भाव नहीं मिलता, उसको जो भाव दिया जाता है या भाव डिक्लेयर किया जाता है वो गवर्नमेंट गवर्नमेंट मशीनरी के माध्यम से किया जाता है। यानी किसान को प्रोडक्शन करने के लिए, मरने के लिए माध्यम है, मेहनत करने के लिए माध्यम है, लेकिन उसको स्वातंत्र नहीं है कि जो भी चीज उगाने के लिए, जो भी चीज प्रोडक्शन के लिए, अन्न धान्य फल फूल सब्जी उगाने के लिए उसको जो खर्चा आता है वो खर्चे के प्रमाण में भाव डिसाइड करने का, रेट डिसाइड करने का उसको स्वातंत्र नहीं है। और वो रेट कौन डिसाइड करता है? राजनीतिक व्यवस्था डिसाइड करती है। राजनीतिक व्यवस्था व्यवस्था किसके अंडर में है या कौन उसको कंट्रोल करता है? तो उद्योगपति, बड़े बड़े पूंजीपति, वो राजनीतिक व्यवस्था को मैनेज करते हैं। अभी आज के वर्तमान सरकार में आप देख रहे हैं कि माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ दो तीन चार पांच दस उद्योग उद्योगपति है, वो उद्योगपति है, और वो अगर समझो राजनीतिक प्रक्रिया में अगर समझो इंटरफेयर करते हैं, प्रभावित करते हैं और ज्यादा हो गया तो वो प्रभाव कुप्रभाव में बदलता है। तो अभी राजनीतिक व्यवस्था जो है वो कुप्रभावी हो गई है, जिसके चलते किसानों की आत्महत्या की प्रमाण जो है वो बढ़ गई है।
आपको मैं बीच में रोकना चाहूंगा प्रवीण जी, आपको ऐसा लगता है कि, कि इस देश को सरकार नहीं बल्कि उद्योगपति, पूंजीपति या फिर व्यापारी लोग ही चला रहे, बड़े बड़े कारोबारी?
अर्थात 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 आज हर जगह आप देख रहे हैं, पहले के इलेक्शन जो थे हमारे दादाजी के जमाने में लोग कच्चे चिवड़े पे इलेक्शन जीतते थे। आज इलेक्शन बोला तो टिकट लाने से लेके तो रिजल्ट डिक्लेयर होने तक करोड़ों करोड़ों अरबों रुपए का ट्रांजैक्शन होता है। परिस्थिति बदल गई है। इसका मतलब इलेक्शन में अगर अच्छा आदमी भी रहा, आज शायद अगर महात्मा गांधी जी भी रहते, नेताजी सुभाष चंद्र बोस रहते, पंडित जवाहरलाल नेहरू रहते या शायद भगत सिंह जी भी रहते, तो वो इलेक्शन में गिर गए रहते। आज लोगों का मूड, लोगों का रवैया, लोगों को जो लाइन ऑफ एक्शन और लोगों को ऐसा घन चक्कर में लटकाया गया है, सर्वसामान्य मध्यम वर्गीयों को जिस ढंग से इन उलझाया गया है राजनीतिक अवस्था व्यवस्था में, कभी जाति धर्म की व्यवस्था, कभी आर्थिक व्यवस्था, कभी और कायदे कानून की व्यवस्था, तो वो भन्ना गया है सर्वसामान्य मध्यम वर्गीय जो नागरिक। और सेम अवस्था काश्तकारों की है। तो काश्तकार भी प्रोडक्शन से लेके तो माल बेचने तक, माल बेचने से लेके तो उसका जो बेनिफिट है वो घर में लाने तक संपूर्णतः डिस्टर्ब हो चुका है। और वो डिस्टर्ब, अगर काश्तकार अगर डिस्टर्ब तो संपूर्ण देश डिस्टर्ब। देखिए संजय जी, मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा।
पिछले बार भारत कर भारत देश पर बड़ा आर्थिक संकट आया था और शेयर मार्केट बहुत भयानक रूप से गिर गए थे।
जी। नीचे गिर गया जी।
लेकिन हमारे उस वक्त के प्रणब मुखर्जी साहब चाइना में गए और चाइना में उन्होंने डिक्लेयर किया कि we will not make any compromise with our status. तो चाइना ने भी विरोध किया, अमेरिका ने भी विरोध किया राजनीतिक दौर से, राजनीतिक दृष्टिकोण से। लेकिन हमारी भारत की अर्थव्यवस्था एकदम डाउन टू जीरो लेवल या अंडरग्राउंड जीरो लेवल नहीं हुई। क्यों? ये भारत की जो व्यवस्था है, अब देखिए आर्थिक व्यवस्था का यानी अर्थ सूत्र संचालन, अर्थ यानी ये रक्त है, राजकीय व्यवस्था का अर्थ यानी ये व्यवस्था है। और भारतीय राज्य व्यवस्था में देखिए, गांव में अगर यानी तले में अगर रहेगा, तळ्यात राहील तर मळ्यात राहील, तो गांव में अगर सूत्र संचालन आर्थिक सक्षमता रहती है, आप देखिए गांव में आठवड़ी बाजार रहते हैं, गांव का जो भी ट्रांजैक्शन है वो आठवड़ी बाजार के माध्यम से बड़े थोड़े मीडियम शहरों में आता है, मीडियम शहरों से आ, मेट्रो शहरों में आता है। तो ये जो आर्थिक रक्त का सूत्र संचालन है वो हमारे आठवड़ी बाजार से और किसान और मजदूर मजदूर वर्ग से यानी ग्रामीण अर्थव्यवस्था से वो जो रक्त अर्थ रक्त सूत्र संचालन होता है उसके वजह से भारत कोलैप्स नहीं हुआ। यानी बी पी शुगर का जैसा अटैक आने के बाद, पैरालिसिस का अटैक आने के बाद एकदम इंसान कोलैप्स हो जाता है, वैसी अर्थव्यवस्था कोलैप्स नहीं हुई। तो this is the basic reason for Indian transaction, Indian economy.
ये ये तो आपने जिस प्रकार से बोला है, दर्शकों मैं आपको बता दूं कि जिस प्रकार से प्रवीण जी राउत जो कि केंद्रीय अध्यक्ष केंद्रीय ग्राम सभा और किसान बचाओ आंदोलन के एक बहुत बड़े योद्धा के तौर पे काम कर रहे हैं। प्रवीण जी, मेरा सवाल ये था कि जिस प्रकार से आपने जो किसान का जो विधेयक जो है उसका आ, उसका इम्पोर्टेंस, उसका महत्व क्या है और उसका स्वरूप क्या है, इसके बारे में बताया। और जिस प्रकार से पिछले कई दशकों से किसानों की जो हालत हुई है, जिन्हें अभी भी न्याय नहीं मिला है, जो तिल तिल मर रहे किसान, कई अब किसानों का आंकड़ा बता देना बता देना है तो बराबर नहीं होगा, लेकिन आत्महत्या का प्रमाण भी बहुत बड़ा था। तो मेरा एक सवाल ये था कि केंद्र सरकार तो अच्छी काम कर रही है प्रवीण जी, जिस प्रकार ये मैं नहीं कह रहा हूँ, लोग लोगों का कहना है, कुछ ऐसे भी आपके अंदर में कुछ किसान हैं जिन्होंने मोदी का समर्थन भी किया इसका।
Hmm
तो जैसे कि कृषक उपज व्यापार हो या वाणिज्य विधेयक हो जिसको संवर्धन और सशक्तिकरण, एक ये विधेयक था, और जहाँ दूसरा विषय कृषक किसान आश्वासन और कृषि सेवा पर करार विधेयक, ये सेकंड, और थर्ड जो था आवश्यक वस्तु विधेयक जो संशोधन, ये तीन जो विधेयक थे ये किसानों के लिए काफी अच्छे थे।
essential. Hmm
लेकिन ऐसा क्या हुआ कि जिसके चलते किसान आज दिल्ली में बैठकर तकरीबन चार सौ संगठन, ये कोई कम बात नहीं होती। तो आपके जो किसान है, इस देश का जो किसान है, इनमें इतनी तीव्रता से सरकार का विरोध क्यों कर रहे हैं?
देखिए, आपने बोला ये चर्चा की जा रही है कि किसान विधेयक, किसान विधेयक, किसान विधेयक, तो उसमें से एक तो इसेंशियल कमोडिटी एक्ट है और दो जो विधेयक है वो ट्रेड एंड कॉमर्स यानी वाणिज्य एवं व्यापार से रिलेटेड वो विधेयक है, यानी डिपार्टमेंट।
हम्म
और ये जो डिपार्टमेंट, ये जो विषय और ये जो डिपार्टमेंट आता है वो केंद्र सरकार के संलग्नता में आता है, और कृषि ये जो विषय है वो राज्य सरकार के कंट्रोल में आता है। तो जब तक राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों का कोऑर्डिनेशन नहीं होता तब तक किसानों की भलाई की बात होना असंभव है। यह है प्रैक्टिकल बात संजय जी। दूसरी बात, सरकार का क्यों विरोध हो रहा है? अभी देखिए, सरकार की जो शुरुआत से लेके जो नीतियां चल रही है, तो वो नीतियों में फिर नोटबंदी रहो या पुलवामा हमला रहो या फिर ये सरकारी कंपनियां बेचने का जो सिस्टम रहो, तो उसमें लोगों के मेजोरिटी के ये ध्यान में आ रहा है कि सरकार whatever they are taking the decision they are proved as against the people. नागरिकों के हितों के दिशा में नहीं तो वो अहितों के दिशा में जा रहे हैं सरकार के डिसीजन। दूसरी बात, ये जो ये जो तीनों कायदे जो बताए जा रहे हैं, तो वो तीनों कायदे में संशोधन किया गया है, संशोधन किया गया है, लेकिन वो कायदों की व्याप्तता क्या है? अभी जैसे एग्रीमेंट एग्रीमेंट का जो कानून है, तो काश्तकार अगर किसी से एग्रीमेंट करता है, उसमें अगर डिफॉल्ट निर्माण होता है, कुछ प्रॉब्लम, टेक्निकल प्रॉब्लम आता है या वाद निर्माण होता है, तो वेयर he should appeal, कहाँ अपील करना चाहिए, काश्तकार कहाँ जाएगा? अगर समझो अदानी से हमारा हजारों एकड़ एक जिला है, एक जिले में हजार दस हजार एकड़ अदानी अंबानी को कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग काश्तकारों से कर ली, अगर समझो वहां उसके मूलभूत अधिकार जो है वो नहीं मिलते हैं, काश्तकार को जो भी एग्रीमेंट हुआ है उसके अनुसार कार्य नहीं होता है, तो फिर अगर काश्तकार को कंप्लेंट करना है तो वो काश्तकार where he will make the complaint, उसके लिए कोई प्रावधान है? कोई नहीं। यानी काश्तकार अगर समझो फिर कंप्लेंट करना रहा तो सब जगह से वो एस डी ओ से लेके पुलिस स्टेशन से लेके तो न्यायालयीन प्रक्रिया से लेके अगर उसको दूर रखा जाता है तो फिर is it complete? वो कायदा कंप्लीट है? वो कायदा संपूर्ण है? वो कायदे में, वो कानून में सच में काश्तकारों की, किसानों की सुरक्षा की जवाबदारी, जिम्मेदारी सर, सर, सरकार ने ली है, या फिर वो कायदे से सरकार की मानसिकता जो है काश्तकारों के बारे में पॉजिटिव योग्य निर्णय लेने की वो मानसिकता का प्रदर्शन होता है, या फिर काश्तकारों के बारे में दिशा भूल करने का निर्देश वो कायदा देता है? तो ये बात इंपॉर्टेंट है संजय जी।
लेकिन प्रवीण जी, जिस प्रकार से मैंने एक एक माध्यम के जरिए नरेंद्र मोदी जी का जो मैंने स्टेटमेंट पढ़ा, उसमें उन्होंने ये कहा था कि देश के किसानों के बारे में कि न्यूनतम समर्थन मूल्य और सरकारी खरीद जो जारी रहेगी, इससे किसानों का मुनाफा ही बढ़ेगा बल्कि नुकसान नहीं होगा। इसके ऊपर मैं क्या कहना चाहोगे?
न्यूनतम समर्थन मूल्य एम एस पी जो प्रकार है, यानी काश्तकारों को जितना खर्चा लगता है कम से कम उसके पचास प्रतिशत उसको मूल्य आधारित भाव मिलना चाहिए।
जी
आप देखिए ये हल्दीराम एक रुपए का आलू, हल्दीराम क्या करते हैं, एक रुपए का हल्दीराम यानी just it's a sample, Haldiram एक रुपए का आलू छील के उनके चिप्स बना के वो दस रुपए में बेच सकते हैं। क्या काश्तकार को जितना खर्चा आता है गेहूं उपजने के लिए, कपास उपजने के लिए, तो क्या वो प्रमाण में काश्तकार को दस गुना नहीं लेकिन दुगुना तो भी कम से कम भाव मिलता है? बिल्कुल नहीं। काश्तकार का भाव डिसाइड करती है राजनीतिक व्यवस्था, और राजनीतिक व्यवस्था के ऊपर कंट्रोल जो है वो उद्योजक व्यवस्था का, उद्योगपति व्यवस्था का है। मैं संजय जी आपको एक बात बोलना चाहूंगा, आज के तारीख में जातिवाद का बवंडर बनाया जा रहा है, लेकिन वो वर्चुअल बवंडर है, वो प्रैक्टिकल नहीं है, वो रियल नहीं है। रियल जो बवंडर है वो आर्थिक पूंजीवादी बवंडर है, और पूंजीवाद के ही चलते नागरिकों की दिशाभूल की जा रही है, नागरिकों को मूल उद्देश्य से, मूल लोकतांत्रिक शक्ति से दूर रखा जा रहा है। तो डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर ने एक किताब में लिखा था कि कुछ समय बाद ये जाति व्यवस्था जो है, ये जाति व्यवस्था, शोषण व्यवस्था का जो रूप है जाति व्यवस्था, ये बदल जाएगा। That will be converted into capitalist, उद्योजक, उद्योगपति, पूंजीपति व्यवस्था में ये जातिवादी व्यवस्था बदल जाएगी।
okay.
आज वो चित्र हमें स्पष्ट हो दिख रहा है कि ये जो सारा कंट्रोलिंग है, अभी आपने बोला है कि मंडी होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, अरे ये सिस्टम है। मंडी किसकी है? तो मंडी काश्तकारों के लिए ही है, मंडी का फायदा काश्तकारों को ही होता है। हाँ, उसमें कुछ दलाल छोटा मोटा कम ज्यादा करके वो अपना ज्यादा फायदा कर लेते हैं, वो बात अलग है, लेकिन मेजोरिटी अभी अभी आप बताइए संजय जी, अगर एक आधी काश्तकार का संतरा है, अभी हम कल कड़मना मार्केट जाके आए, ये जो कल का बंद है उसके लिए अनाज मार्केट अड़तिया एसोसिएशन, फ्रूट एसोसिएशन, आलू प्याज लहसुन संघ,
हम्म और दस ट्रेड यूनियन ने उनको समर्थन जाहिर किया है।
nagpur के कड़मना मार्केट के हर व्यापारियों ने अपनी नैतिक जवाबदारी समझते हुए, हम अतुल जी सेनार से मिले, हम राजेश छाबरानी जी से मिले, हम सब वहाँ के जो संचालक है और पदाधिकारी बड़े व्यापारी है उनसे मिले, तो उन्होंने सबने दिमाग से, बुद्धि से और दिल से दोनों तरफ से समर्थन अपने काश्तकारों को जाहिर किया है। तो अगर समझो ये व्यवस्था है, जैसा काश्तकार ने अपना माल लाया, सरकार बोलती है वो कहीं भी बेच सकता है।
जी,
पहली तो बात यह है कि काश्तकार पहले भी अपना माल बेच सकता था कहीं भी, फिर अभी नया क्या है, तो नया ये है कि ये सिस्टम में अगर समझो ये पूरी जो कृषि मंडियां जो है वो खत्म हो गई, फिर काश्तकार माल कहाँ बेचेगा? अब जैसा मैं हूं, मैं काश्तकार हूं, मैं दो ट्रक अगर संतरा लाया हूं तो मैं क्या पूरे शहर में संतरा लेके घूमूंगा?
है ना।
नहीं तो ए पी एम सी मार्केट वहां पे दिया गया ना उनको।
हाँ, तो वही तो ये हजारों लाखों जो व्यापारी, दलाल, अड़तिया, ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम कोलैप्स करके एक ही उद्योगपति अदानी या अंबानी या तत्सम जो भी सरकार के प्रभाव में या सरकार जिनके प्रभाव में रहता है, तो ये सिस्टम हजारों लाखों लोगों की सिस्टम, नेटवर्किंग सिस्टम कोलैप्स करके फिर एक किसी उद्योगपति के हाथ में ये अर्थसूत्र संचालन यानी आर्थिक नस नाड़ी उसके हाथ में सौंपने का ये षड्यंत्र है।
जी जी
ऐसा ही सोचना काश्तकारों का है। दूसरी बात, ये सरकार ने जो जो निर्णय लिए हैं वो जन विरोध में, जनता के विरोध में गए हैं, जनता का नुकसान करने वाले निर्णय हुए हैं, फिर वो नोटबंदी रहो या और दूसरे रहो, तो इसके वजह से सरकार के प्रति नागरिकों का अविश्वास निर्माण हुआ है। ई वी एम का देख लीजिए, ई वी एम के बारे में भी अभी हाल ही में जब जब जहां जहां जिस जिस फिर वो नगर निगम नगर निगम का चुनाव हो या विद्यापीठ का चुनाव हो, पदवीधर मतदार संघ का, जहां जहां ई वी एम नहीं है वहां वहां दूसरे पक्ष और स्वतंत्र और बाकी सब कैंडिडेट चुन के आए हैं, वहां बी जे पी गिरी है। What does it mean? For your kind information Sanjay ji, we have launched the F I R in two thousand twelve E V M के विरोध में इलेक्ट्रॉनिक रूप से मतों की चोरी, इलेक्ट्रॉनिक रूप से मतों की चोरी, ऐसा एफ I R हमने दो हज़ार बारह में डाला है। अभी अभी धीरे धीरे लोगों को पता चल रहा है। उसी ढंग से ये कायदे के बारे में सरकार की जो मनीषा है
मैं हाँ, उसी से मेरा एक सवाल था कि जिस प्रकार से आपने ये जो कुछ आरोप जो लगाया है उसके ऊपर तो मैं आने वाला हूँ, लेकिन दर्शकों मैं आपको बता दूं कि कल में कल जो भारत बंद का जो ऐलान किया गया बड़े पैमाने पे, उसके अंदर दस राजनीतिक दल है, दस ट्रेड यूनियन है और इक्यावन ट्रांसपोर्ट यूनियन यूनियन जो है उनका फुल्ली समर्थन किसानों को मिला है। और किसानों के हित में किसानों का संवर्धन अच्छे से हो, इसलिए सब लोग कल सड़क पे उतरे हुए हैं। और शरद पवार जो कि राष्ट्रवादी कांग्रेस के सुप्रीमो है प्रवीण जी, उन्होंने ये भी कहा है कि सरकार जल्द से जल्द अगर हल नहीं निकालती है तो हो सकता है कि ये जो आग जो लग चुकी है ये मात्र दिल्ली में नहीं तो पूरे भारत के हर गली गली में ये होगी और सरकार इसको फिर झेल नहीं पाएगा।
संपूर्ण देश में
समय के चलते सरकार ने ध्यान देना चाहिए, ऐसा शरद पवार का भी कहना था। दर्शकों मैं आपको बता दूं कि कल के इस भारत बंद के इसमें राउत जी, श्रमिक संगठन हो, ट्रांसपोर्टर हो या व्यापारी के समर्थन के बाद अब कांग्रेस भी है, राष्ट्रवादी कांग्रेस भी है, आप पार्टी भी है, सपा पार्टी भी है, राजद, तृणमूल कांग्रेस, अकाली दल, C M, C P I सहित प्रमुख जो वामपंथी जो दल है, इन सब ने भारत बंद को समर्थन दिया है।
C P I C P I
मेरा सवाल आपसे ये था कि इस विधेयक को लेकर जिस प्रकार से ये जो राजनीति गरमा रही है, आप राजनीति बोलो या इसको एक सामाजिक कार्य बोलो, क्योंकि किसानों का आंदोलन है तो किस अपने हक के न्याय लड़ाई के लिए वे लोग लड़ते रहते हैं। सवाल मेरा यही था, क्या इस विधेयक को लेकर प्रवीण जी सरकार की भूमिका या उद्देश्य कौन सा दिखाई देता है, किसान या राजनीति?
वाह वाह, ये सारे डिस्कशन का ये मूल केंद्र है संजय जी, राजनीति, किसान। तो मुझे बताइए संजय जी, जो कंगना राणावत ने कभी खेती इतने में देखी है, नहीं देखी है? हम तो आह्वान किए थे पिछले बार, माननीय खासदार हेमा मालिनी जी के भी तस्वीरें कुछ दिखाई दी गई, कुछ हीरो हीरोइंस की तस्वीरें दिखाई दी गई जो सिर्फ एक्टिंग करते हैं, एक्टिंग यानी नाटक, जो वर्चुअल हीरो है, they are not real heroes. Real hero तो ये काश्तकार है। तो इन्होंने कंगना राणावत जी हो गई या फिर हेमा मालिनी जी हो गई, तो ये ये काश्तकारों के ऊपर कभी कभी सरकार के माध्यम से स्टेटमेंट देते हैं और सरकार और सरकारी और राजनीतिक लोग उनको कवर भी करते हैं। तो क्या सच में ऐसे लोगों के स्टेटमेंट के ऊपर हम सच में विश्वास कर सकते हैं? क्या वो ऐसे हीरो हीरोइंस हो गए या फिर राजनीतिक एक का एक वो वो कौन वो कृषि मंत्री, राज्य मंत्री, वो तो बोल रहे हैं काश्तकार ने यहाँ का को उधर जाके मरना चाहिए। अरे बाप रे, काश्तकार ने यहाँ नहीं उधर जाके मरना चाहिए। जो काश्तकार अन्न यह अगर पूर्ण ब्रह्म है तो ब्रह्म का निर्माता, भूमि अगर माता है तो ब्रह्म का पिता अगर काश्तकार है तो वो ब्रह्म निर्माण करता काश्तकार ने बाहर जाके मरना चाहिए। मैं तो ये कहूंगा कि जो राजनीतिक लोकसभा के जो भी प्रतिनिधि है उन्होंने पाकिस्तान में जाके मरना चाहिए। अभी काश्तकारों के आंदोलन के ऊपर पाकिस्तानी खालिस्तानी ऐसे आरोप लगा रहे, कौन लगा रहे? तो ये सब जो चीजें है। दूसरी बात, जहां तक उद्देश्य का, राजनीति और काश्तकारों के हितों का सवाल है, तो मुझे बताइए संजय जी, उधर हजारों लाखों काश्तकार, महिलाएं, खुद छोटे छोटे बच्चे किसानों का झंडा लेके, क्योंकि मैं तो एक काश्तकार हूं भैया, मेरी जात ये किसानी है, काश्तकारी है, काश्तकार मेरी जात है और मानवता यह मेरा धर्म है। शायद वो भी दिल्ली में जो लोग बैठे हैं वो भी यही सोचते हैं। तो राजनीतिक, जहां तक राजनीति और देश के केंद्र सरकार का सवाल है, तो मुझे बताइए संजय जी, वहां लाखों किसान, लाखों काश्तकार, लाखों महिला, लाखों युवा, लाखों कलाकार वगैरह वहां अपने मांग के लिए बैठे हैं, सारा तन मन धन, अपनी काश्तकारी, अपनी भूमाता बाजू में घर में छोड़ के, और यहाँ की सरकार क्या कर रही है? प्रचार के लिए जा रही कारपोरेशन की हैदराबाद और इधर और उधर। इसका मतलब क्या? उद्देश्य प्रतीत होता है, उद्देश्य सिद्ध होता है कि इनको काश्तकारों की नहीं पड़ी है, वो छड़ाक भर कारपोरेशन का इलेक्शन की पड़ी है। इससे यह प्रतीत होता है कि ये जो है मूल जो उद्देश्य है, मूल उद्देश्य से सब देश का, पूरे जहां का लक्ष्य जो है वो विकेंद्रित करना, to make the issue to convert into non issue and concentrate on non issue from issue to non issue. तो ये जो राज राजनीतिक खेल है, षड्यंत्र है, मैं तो इसे षड्यंत्र कहूंगा कि मूल जो सिद्धांत है, मूल जो प्रश्न है, वो प्रश्नों से दुनिया का, देश का, नागरिकों का ध्यान हटाने के लिए ये सब राजनीति चल रही है। इसीलिए all this system, all this situation is concentrated about the राजनीति।
In front of, in circle of राजनीति। काश्तकारों की हित की अगर बात होती तो इतने दस बीस दिन नहीं लगते साहब। प्रधानमंत्री आते, नहीं प्रधानमंत्री तो गृह मंत्री आते, नहीं गृह मंत्री आते तो हमारे nagpur के केंद्रीय मंत्री है, उनको बोला जाता सरकार के तरफ से कि आप किसान से बातचीत करो। बातचीत से धीरे धीरे नहीं पूरा बदल, लेकिन थोड़ा थोड़ा बदल तो हो सकता है। तो अगर ये चीजें हो ही रहती तो हमने ये सोचा रहता कि सरकार का जो उद्देश्य है वो प्रामाणिक है, लेकिन सरकार के उद्देश्य में प्रामाणिकता बिल्कुल ही नहीं है। सरकार को तो ये सारे चीजों में नागरिकों को उलझा के अपना राजनीतिक उद्देश्य, आर्थिक उद्देश्य, पूंजीवादी उद्देश्य सफल करना है, ये इससे प्रतीत होता है। और वही भावना, अविश्वास की ही भावना सरकार के प्रति नागरिकों में है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली से नजदीक है, इसलिए उन्होंने पुढ़ाकार लिया। धीरे धीरे अभी महाराष्ट्र और बाकी राज्य, मध्य प्रदेश, वहां कुछ लोग हैं। हाँ
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे जैसे अभी आपने जो कई राज्यों की बात की, उसके अंदर भी पंजाब है, हरियाणा है, महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, बंगाल, तमिलनाडु, कर्नाटक, उड़ीसा आदि तमाम राज्यों के किसान आकर वो पूरा बंद का ऐलान कर रहे हैं। प्रवीण जी, एक सवाल हमारे जो दिल्ली के प्रतिनिधि, उनसे जब हमने सुबह में फोन लाइन पे बात की तो उन्होंने ये कहा था कि वहाँ के किसान ये कहते हैं कि मोदी जी मन की बात करते हैं, देश के वजीर आजम नरेंद्र मोदी जी मन की बात करते हैं, हम उनके मन की बात सुनते हैं, लेकिन इस विधेयक को चेंज करने के लिए वे किसानों के मन की बात क्यों नहीं सुनते? क्या कहना चाहोगे?
देखिए, मोदी जी ने शुरुआत में जो जो कहा, नोटबंदी से लेके तो ये कंपनियां जो बेची जा रही है और ये सारे विधायक जो है, यानी ई वी एम से लेके तो corona से लेके अब सारी चीजें जो है वो दिशा भूल करने वाली प्रतीत होती जा रही है लोगों को। सर्वसामान्य, हम भी ग्रामीण से हैं, सावरखेड़ा हमारा गांव है वर्धा जिले में, और वो गांव के भी कुछ लोग जो बकरी चराने वाले लोग हैं, जो गैया चराने वाले लोग हैं, जो खेत मजदूर है, वो भी लोगों का शुरुआत में मोदी जी के ऊपर बहुत अच्छा विश्वास था और वो ही विश्वास को कायम रखते हुए उन्होंने केंद्र सरकार को अपना वोट समर्पित किया, जिससे केंद्र सरकार मेजोरिटी में है। भलाई ई वी एम का उसको साथ है, लेकिन मेजोरिटी थी लोगों, सर्वसामान्य लोगों की मानसिकता थी कि नहीं ये कुछ अच्छा करेंगे। लेकिन बाद में अभी तो ये महसूस हो रहा है तो पहले का तो अच्छा था भैया, पहले का राजनीतिक व्यवस्था चोर थी। अरे बाप रे, ये जो राजनीतिक व्यवस्था है ये तो दरोडेखोर है, ये तो जान भी ले सकती है। पहले के तो लोग हम करो यानी चोरी कर सकते थे, लेकिन ये तो दरोडेखोरी जान लेने की बात कर रहे हैं, या ऐसी तो व्यवस्था नहीं है। ऐसी कुशंका ये अवस्था के वजह से, ये सरकार के रिप्रेजेंटेशन के वजह से, ये सरकार के दिशा भूल वाले रवैये के वजह से सर्वसामान्य नागरिकों में या काश्तकारों में हो रही है, और उसी के चलते हमारा आगे चल के विश्वासघात हो रहा है, हो सकता है। यही चीज को लेके ये आंदोलन तीव्र होता जा रहा है।
बिल्कुल, आंदोलन तो तीव्र होते जा रहा है, मगर किसी भी प्रकार की कोई भी अनहोनी न हो, कोई घटना न हो, कोई अनुचित बात न हो, कोई गड़बड़ी न हो, इसके लिए केंद्र सरकार ने पुख्ता इंतजामात सुरक्षा के वहां पे किया गया है। दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि कल के इस आंदोलन में चाहे आर ए एफ एफ हो, उसके बाद दिल्ली पुलिस रहने वाली है, बी एस एफ रहने वाली है, और अगर फिर भी किसान नहीं माने तो सबसे आखिर में बी एस एफ, ये जो सुरक्षा की एक जो टीम है, कंपनी है, ये पूरी तरह से उनको कंट्रोल करने वाली है।
हम्म संजय जी बीच में हम्म
मेरा मे, मेरा सवाल ये था, क्या ऐसे में कोई घटना हो सकती है, किसानों का नुकसान हो सकता है या फिर किसकी फजीहत हो सकती है?
देखिए संजय जी, सबसे मेन बात तो यह है कि अभी शहर में कचरा गाड़ियां घूम रही है, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल। आज तक हमने कचरे में भी कभी भेदभाव देखा है, लेकिन ये सरकार जब से आई है तब से हमने आदमियों में छोड़ो, पशुओं में छोड़ो, धन धान्य में छोड़ो, कचरे में भी हमने भेदभाव निर्माण कर लिया है साहब। जहां हम यानी छाती पे हाथ रख के बोलते थे जय जवान जय किसान, मुट्ठी बांध के बोलते थे, आंख लगा के बोलते थे, दिल से मन से तन मन धन से बोलते थे जय जवान जय किसान, तो ये सरकार ने अपने कुछ राजनीतिक षड्यंत्र के तहत जय जवान और जय किसान, ये जो पहिए हैं ये देश के, वो पहियों को आपस में भिड़ा दिया। क्या ये दृष्टि से आप नहीं देखेंगे तो कितना बड़ा भयानक ये राजकारण हो गया है कि जवान और किसान जो ये देश की शक्ति है, जैसा कर्ण और अर्जुन को जैसा वो विलन भिड़ा देते थे, तो वैसी अवस्था हो गई है जवानों को किसानों के बीच में। और क्या आप किसानों को मारना चाहते हैं और किसानों से ये अपेक्षा कि किसान कुछ कर लेंगे? अरे भाई, जो पुलिस होने हमारे सरदार जी लोगों के ऊपर, हमारे किसान लोगों के ऊपर डंडे बरसाए, गोली पानी के फवारे बरसाए, वो किसान, वो हाथों को खाना खिलाने वाले कौन थे भैया? आप सोशल मीडिया पे देख रहे हो, उनको यानी डंडे बरसाए शासन ने, वो पुलिस के माध्यम से, वो फोर्स के माध्यम से पानी के फवारे चमकाए किसानों को डिस्टर्ब करने के लिए। लेकिन उनको जब पुलिस लोगों को, वो सिक्योरिटी फोर्स को भूख लगी साहेब, तो यही वो किसान था, अपने ही हाथों से वो सब डंडे बरसाने वालों को खाना खिलाने वाला ये हाथ है। दूसरी बात मैं संजय जी बताना चाहूंगा किसानों के बारे में। ये तो आपने हिसाब किया, पूरा हिसाब किया कि इतना खर्चा आता है, इतना मिलने को होना, ये आंदोलन भी चालू है। लेकिन किसानों के बारे में एक विशेषता जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि साधु संतों ने उसको क्यों ये मान्यता दी है, क्यों हाथ जोड़े हैं बड़े बड़े साधु संतों ने, महर्षियों ने, महापुरुषों ने। बाबा साहब ने किसानों के लिए बहुत सारी व्यवस्था निर्माण करके रखी, वो इंप्लीमेंट नहीं हो रही है राजनीतिक इच्छा महत्वाकांक्षा की वजह से, ये बात निराली है। लेकिन किसान अपना माल अनाज बोता है, अनाज पैदा होता है, अनाज निकलने के बाद मंडी में जाता है, उसका कुछ मोबदला उसको मिलता है, वो घर को जाता है। लेकिन ये प्रक्रिया में मेरे को आप बताइए, मेरा खुद का खेत है, हमारे खेत में साहेब रोही आते हैं, डुक्कर आते हैं जंगली, उसके बाद में बंदर आते हैं, है ना, पूरा खाते हैं, कीड़े मकोड़े जीव जंतु जरिंदे परिंदे दरिंदे चरिंदे सब आते हैं, सब खाना खा के जाते हैं। Means at a same time ये कुदरत की वगैरह वो निसर्ग की और निसर्ग सुरक्षा की लोग बातें करते हैं साहेब। तो निसर्ग सुरक्षा, निसर्ग जो सुरक्षित है, कुदरत जो सुरक्षित है, फ्लोरा एंड फोना जो सुरक्षित है, लॉ ऑफ नेचर जो मेंटेन हो रहा है, वो किसी अंतरी मंत्री कलंत्री से नहीं, या किसी उद्योगपति से नहीं, या किसी शहरवासियों से नहीं। ये इंसान, जीव जंतु, शिव तंतु, पक्षी पंछी, जनावर, वो फिर जंगली जनावर रहे या फिर पालतू जनावर, गांव का जनावर रहे, सबको अगर समझो कोई पोलन पालन पोषण कर रहा है तो वो किसान है। और इतना करने के बावजूद हजारों कीड़े मकोड़े आते हैं, धन धान्य खाते हैं, अपना निकल जाते हैं। क्या किसान ने कभी सरकार से या कुदरत से या निसर्ग से या आपसे या मेरे से या कभी किसी व्यवस्था से उसका मोबदला मांगा है? बिल्कुल नहीं। तो किसान ही एक ऐसा घटक है जो अपनी व्यवस्था संभालते हुए पर के साथ, स्व के साथ पर धर्म का भी ये सूत्र संचालन कर रहा है। इसीलिए जो आपका जो सवाल था कि ये जो हम की फोर्स लगाई, टम की फोर्स लगाई, ये बी एस एफ लगाई, अरे साहेब ये सब पहले किसान है। किसान ने अगर अनाज किया तो जवान वहां मिलिट्री सिक्योरिटी करेगा, अगर अनाज नहीं तो जवान क्या करेगा, क्या खाएगा? गूगल से कुछ रोटी लोड डाउनलोड करके वो खाएगा या मोबाइल से कुछ एस एम एस खा के वो जिंदा रहेगा?
नहीं नहीं, आप आपकी जो बात है राहुल जी, आपकी बात आपके जगह पे सही है, लेकिन जब सुरक्षा की बात आती है और लॉ एंड कंट्रोल की जब बात आती है तो पुलिस प्रशासन को भी पूरा मुस्तैद रहना पड़ता है, चाहे आंदोलन कोई भी हो, किसी के भी हितों में हो, तो उनको रहना पड़ता है। वे अपनी ड्यूटी बखूबी के साथ निभाएंगे। किसान भी कल देश भर में बहुत बड़ा आंदोलन करने जा रही है और उनके आंदोलन को कई ऐसे संगठन हैं जिन्होंने समर्थन दे दिया है। अब सिर्फ बात यह कि उनका जल्द से जल्द उनकी मांगों को पूरा किया जाए। एक मेरा इसी को बात को लेकर ये सीधा प्रसारण दर्शकों आप देख रहे हो, मेरा एक सवाल ये था कि किसानों की विधायक विधेयक को लेकर मुख्य मांगे क्या है, क्यों कर रहे हैं ये आंदोलन,
किसानों ने सीधा बोल दिया है वन शॉट गेम फाइनल। ये ऐसा किसानों को वैसी भी आदत नहीं रहती ऐसा वैसा वो करने की। द्राविड़ी प्राणायाम किसान नहीं करता। किसान सीधी सड़क बेधड़क पास किसान का काम रहता है।
किसान की मांगे क्या है?
किसान के मांगे ये है कि ये तीनों कानून जो है वो रद्द हो थेट। We don't want any development और plus minus on that laws.
हम्म
तो किसान ये चाहते कि ये पूरे जैसे कि वैसे कायदे रद्द हो और उसके सिवा हम कुछ भी डिस्कस नहीं करना चाहते। And that is depending upon अभी सरकार। सरकार ने आप देखिए बहुत सारे आर टी आई से लेके तो ये सारे बहुत सारे कानून पारित किए, उसकी क्या बेनिफिट्स जनता को या देश को हुई हुआ है ये आप अच्छे तरह से जानते हो। आप पत्रकार हो, आप सारे क्षेत्रों से सारे विषयों से निगडित हो, नहीं भी निगडित हो तो यहाँ जो आने वाले लोग हो है वो लोगों के माध्यम से आपको यानी शीतावरून भाताची परीक्षा बोलते, तो वो सब आपको यहाँ नॉलेज आ जाता है, सेंस आ जाता है।
जी
तो उसी ढंग का है सरकार का उद्देश्य अभी उसमें किंतु परंतु होने के कारण ये संघर्ष की जो संघर्ष की जो स्थिति बनाने का जो प्रयास किया जा रहा है वो राजनीतिक षड्यंत्र का, राजनीति का एक भाग हो सकता है। लेकिन किसानों का साधा साधा सीधा सीधा बोलना है कि ये जो कानून है वो पहले भी थे, उसमें कुछ विशेष काश्तकारों को फायदा नहीं हुआ। अभी जो अमेंडमेंट किए हैं वो अमेंडमेंट से भी काश्तकारों को विशेष फायदा होने वाला नहीं है। काश्तकारों को अगर सच में सरकार को फायदा करा देना ही है तो मूल्य आधारित, खर्च आधारित भाव काश्तकारों को दे देना चाहिए, एक। और दूसरी बात, स्वामीनाथन आयोग ने जो जो चीजें बोली थी उसके तरफ क्यों नहीं चर्चा? स्वामीनाथन आयोग के सिफारिश जो की थी, जो मुद्दे किए थे, उसके ऊपर एक भी लोक ना लोकसभा का, ना विधानसभा का, ना लोकल कोई नेता क्यों नहीं बोलता, क्यों नहीं बोलता? स्वामीनाथन आयोग ने जो सिफारिशें की है उसको इंप्लीमेंट करने की तरफ चलो, शुरुआत में कठिनाई होंगी, शुरुआत में कोऑर्डिनेशन के लिए थोड़ी तकलीफ भी होंगी, लेकिन चलो let us move ahead, एक एक कदम करके हम आगे बढ़े। ऐसा करके सरकार क्यों नहीं पुढ़ाकार लेती? सरकार क्यों वही वही मुद्दे के ऊपर ध्यान भटका के और संघर्ष बढ़ाने का, कचरे में जैसा भेदभाव निर्माण किया, जय जवान जय किसान में भेदभाव निर्माण किया और संघर्ष निर्माण किया, तो यह संघर्ष से देश का विकास होने वाला नहीं है साहब। संजय भैया मेरे को आप बताइए, संजय जी, फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर और वो कौन अक्षय कुमार जिस कनाडा के प्राइम मिनिस्टर यहाँ आ रहे हैं, वो वहां अपना श्रमदान दे रहे हैं, वो अपनी नैतिक जवाबदारी को संभाल रहे हैं, देश के किसान की भूमिका को संभाल रहे हैं, वो कर्तव्य को, वो धर्म को संभाल रहे हैं, विश्व मानवता का धर्म को वो वो संभाल रहे हैं।
जी। हम्म हम्म
और यहाँ के सी एम पी एम को इसका अगर ध्यान नहीं है तो शायद कोई सोया हुआ नहीं है, सोने का शायद नाटक कर रहा है, ऐसा भी हो सकता है। क्या आपको नहीं लगता ऐसा संजय जी? तो यही भावना जनता में है, यही भावना काश्तकारों में है, इसलिए काश्तकार बोलता है कि वन टू थ्री करो और इंडिया फ्री करो। ये हम हमको ये नहीं होना। अगर आपको कुछ करना है तो स्वामीनाथन आयोग लागू करो, मूल्यवर्धित, मूल्य आधारित, खर्चा आधारित जो भाव है काश्तकारों को मिलना चाहिए। आपको मैं एक बात बता देना चाहूंगा, कौन सी भी बाइक जो कीमत में वो मैन्युफैक्चर होती है, जैसा बीस चालीस हजार उसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, तो पब्लिक में पचास साठ सत्तर अस्सी हजार को दी जाती है। एक सुई अगर पांच पैसे में तैयार होती है तो वो पांच रुपए में पब्लिक को बेची जाती है। तो फिर वो ही नियम, वो ही कायदा, वो ही कानून काश्तकारों को क्यों नहीं? ये मेन मुद्दा है। और यही मुद्दे से ध्यान हटाने के लिए बाकी जो सरकार की जो नीतियां है जो कोलैप्स हो गई है, वो नीतियों से ध्यान हटाने के लिए अभी सरकार, पिछले बार मिलिट्री का उपयोग किया गया राज राजनीति के लिए, अभी अभी काश्तकारों का उपयोग राजनीति के लिए किया जा रहा है। That is for only time pass and time pass. But we are losing our country, we are losing our तन, मन और धन बाय this politics. तो we don't want that. जय हिंद।
राजनेता के फंडे की इस प्रकार के है कि वो किस प्रकार के लोगों की मानसिकता, चाहे आर्थिक प्रणाली हो, स्वास्थ्य की प्रणाली हो या फिर व्यापार की प्रणाली हो, इनमें उन्हें कैसे झकझोर के रख दिया है, कैसा कमज़ोर किया जा रहा है और किसानों को न्याय क्यों नहीं मिल रहा है, इसके बारे में आज के हमारे मेहमान प्रवीण जी राउत, इन्होंने बखूबी और बेबाक के साथ हर सवाल के अच्छे खासे जवाब दिए, उन्होंने अपनी बात भी रखी। हो सकता है कि सरकार यह प्रोग्राम, सरकार के कुछ अफसर हो या मंत्री, ये प्रोग्राम हमारा देख जरूर रहे, ये सीधा प्रसारण। अगर सरकार को इस बात से कुछ थोड़ा सा भी अच्छा मिलता है, किसानों के समर्थन के लिए, उनके हितों के लिए कुछ काम करना चाहती है, तो उनका जरूर करे, क्योंकि किसानों का आंदोलन होना ये सबसे बड़ी एक अच्छी बात नहीं है, क्योंकि किसानों के साथ साथ सरकार का और सरकार के साथ साथ इस देश के लोकतंत्र में जीने वाले हर नागरिक का मनोबल गिरता है।
देश का।
इस मनोबल को नीचे नहीं गिरना देना चाहिए, बल्कि मनोबल को ऊंचा रखना चाहिए, क्योंकि मैं बंजारा एक तारा घुमा सारा भारत हमारा, कहीं खड़े पर्वत बर्फीले तो फिर कहीं है रेत के टीले। और किसान ये तिल तिल मर रहा है, किसान अपना खून पसीना एक करके अनाज की उपज निकालता है, पैदावार करता है, तब कई दर्शकों आपको, मुझे और उस सरकार को और तमाम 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 देश के एक सौ तीस करोड़ लोगों को खाना मिलता है। बशर्ते किसान ये अपना एक सितारा है, अपने आइकॉन है, अपने सुपरस्टार है और रियल हीरो है। इनकी तरफ दुर्लक्षित, अवॉइड इनको करना ये बराबर नहीं होगा, उनके हितों में काम करना यही समय की मांग है, क्योंकि भारत यह कृषि प्रधान देश है। तो दर्शकों, आप थे प्रवीण जी राउत जिन्होंने बात किया। अगले लाइव में, सीधा प्रसारण में हम नए नए मेहमानों के साथ हमारे अलग अलग रिपोर्टर आपसे इस विषय को लेकर बातचीत करते रहेंगे और आप देखते रहिए आपका सबसे अच्छा INBCN news चैनल के तमाम तमाम प्रोग्राम। मुझे दीजिए इजाजत, आप देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा प्रोग्राम खास मुलाकात प्रवीण जी राउत के साथ। नमस्कार।